Hello friends, welcome to GS for civil services. स्वागत है आपका पॉलिटी के जो बेस्ट MCQs की जो सीरीज़ हम लोग कर रहे हैं और आप लोगों की जो है प्रैक्टिस में ये क्या करेगी, एक्यूरेसी लाने का प्रयास करेगी पूरा। तो चलिए संविधान के जो स्रोत हैं उससे संबंधित हम लोग क्वेश्चन का सेट लगा रहे हैं, तो उसमें ये अगली वीडियो है, तो देखते हैं इसको। तो इक्कीसवां क्वेश्चन जो है हमारा, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने का विचार किस देश से लिया गया है? यहाँ पे ये याद रखिएगा, मूल कर्तव्यों की बात हो रही है। मूल कर्तव्यों मतलब फंडामेंटल ड्यूटीज़। ओके, तो option A Ireland, option B America और ऑप्शन सी क्या है फ्रांस और ऑप्शन डी है पूर्व सोवियत संघ या वर्तमान रशिया। तो अब ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले बता दिया है, डिटेल भी कर दिया है, तो इसमें ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप बस इसका ऑप्शन बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में कौन सा राइट ऑप्शन है। बाईसवां क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त मौलिक अधिकारों के स्थगन संबंधी कार्यपालिका के अधिकारों को किस देश के संविधान से लिया गया है? Option A Ireland, option B Germany, option C दक्षिण अफ्रीका, ऑप्शन डी फ्रांस। तो 22 का जो हमारा राइट ऑप्शन है वो क्या है, जर्मनी। मौलिक अधिकारों के स्थगन, यानी कि स्थगन से मतलब क्या होता है, सस्पेंशन से मतलब होता है सस्पेंड करने की जो कार्यपालिका के अधिकार को किस देश के संविधान से लिया गया है, तो वो क्या है, जर्मनी का जो वीमर कॉन्स्टिट्यूशन है उसी से लिया गया इसका। तेईसवां क्वेश्चन देखते हैं। तेईसवां क्वेश्चन है हमारा, संयुक्त राज्य अमेरिका के संवैधानिक आदर्शों पर भारतीय संविधान में कौन सी व्यवस्था शामिल की गई? ऑप्शन ए संघीय शासन व्यवस्था, ऑप्शन बी मौलिक अधिकार, ऑप्शन सी स्वतंत्रता एवं निष्पक्ष सर्वोच्च न्यायालय और न्यायिक पुनरावलोकन। ओके, तो राइट ऑप्शन क्या है हमारा, उपर्युक्त सभी डी। तो तेईसवें का जो राइट ऑप्शन है वो क्या है, डी। ओके, संघीय शासन व्यवस्था का जो आइडिया है वो भी इंस्पायर है अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से। फंडामेंटल राइट्स तो बेसिकली वहाँ से लिए ही गए हैं। सेपरेशन ऑफ पावर और सर्वोच्च न्यायालय का जो निष्पक्ष और स्वतंत्र मामला है वो लिया गया है, और जुडिशियल रिव्यू। ओके, क्या जुडिशियल रिव्यू ये कहाँ से लिया गया है, ये सब संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। चौबीसवां क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के निर्माण में सर्वाधिक गंभीर प्रभाव निम्नलिखित में से किसने छोड़ा? ब्रिटिश संविधान ने, संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान ने, ऑप्शन डी आयरलैंड के संविधान ने, ऑप्शन डी भारत सरकार अधिनियम 1935। तो 24 का राइट ऑप्शन जो है आप मुझे बताइए, क्योंकि मैं इसको आपको पहले समझा चुका हूँ। ओके, कमेंट बॉक्स में आंसर करिए। पच्चीसवां क्वेश्चन देखते हैं। पच्चीसवां क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में संघवाद किस देश से लिया गया? जो फेडरलिज्म का जो कॉन्सेप्ट है इंडिया में किस देश से लिया गया? Option A UAE, option B USA, option C Australia, option D Canada. तो 25 का जो हमारा राइट ऑप्शन है वो क्या है, कनाडा। कनाडा से जो है फेडरलिज्म का कॉन्सेप्ट लिया गया है। जो जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उनको जो है बेसिकली यूनियन, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट में डिवाइड किया गया है। राज्य को अलग शक्तियाँ प्रदान की गई हैं सब्जेक्ट्स पर कानून बनाने की और केंद्र को अलग।
छब्बीसवां क्वेश्चन देखते हैं, सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था भारतीय संविधान में किस देश से लिया गया है? सर्वोच्च न्यायालय की जो व्यवस्था, सुप्रीम कोर्ट की जो व्यवस्था है भारतीय संविधान में किस देश से लिया गया? Option A Japan, option B USA, option C Britain और ऑप्शन डी साउथ अफ्रीका। ठीक है, दक्षिण अफ्रीका। तो छब्बीसवें का राइट ऑप्शन क्या है हमारा? राइट ऑप्शन है बी। जो यूएसए है वहीं का जो सर्वोच्च न्यायालय का जो सिस्टम है उसको इंडिया में अडॉप्ट किया गया है या उससे इंस्पिरेशन ली गई है। सत्ताईसवां क्वेश्चन है कि संघात्मक शासन व्यवस्था को सर्वप्रथम किस देश ने अपनाया है? जो तो फेडरल सिस्टम होता है उसको सबसे पहले किस देश ने अपनाया? ऑप्शन ए अमेरिका, ऑप्शन बी रूस, ऑप्शन सी कनाडा और ऑप्शन डी नाइजीरिया। तो सत्ताईसवें का जो हमारा राइट ऑप्शन है वो क्या है? वो है कनाडा। सबसे पहले जो है जो संघात्मक शासन व्यवस्था है सर्वप्रथम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे आप कंफ्यूज भी हो सकते हैं, तो ये याद रखिए कि कनाडा ने सर्वप्रथम जो है फेडरल सिस्टम जो है वो अपनाया था। अट्ठाईसवां क्वेश्चन देखते हैं, भारत की संसदीय प्रणाली प्रभावित है, जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है इंडिया की वो किससे प्रभावित है? Option A England, option B USA, option C Germany और ऑप्शन डी है आयरलैंड। तो राइट ऑप्शन क्या है हमारा? राइट ऑप्शन सबको पता है इंग्लैंड का जो वेस्टमिंस्टर मॉडल है उससे ही भारत, भारत की जो संसदीय प्रणाली है प्रभावित है, इंस्पायर्ड है उससे। उनतीसवां क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रतिष्ठापित स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे के आदर्शों की प्रेरणा कहाँ से ली गई है? ऑप्शन ए फ्रांस की क्रांति से, ऑप्शन बी रूस की क्रांति से, ऑप्शन सी अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम से और ऑप्शन डी है यूनाइटेड नेशन जो घोषणा पत्र है, जो घोषणा पत्र है उससे लिया गया है। तो थोड़ा सा यहाँ पे कॉन्सेप्ट समझते हैं हम लोग। देखो अमेरिका का जो स्वतंत्रता संग्राम है वहाँ पर से क्या लिया गया है, बेसिकली वहाँ पे लिबर्टी पे बहुत फोकस किया गया, किस पे? लिबर्टी पे फोकस किया गया है। रूस की क्रांति से जो है क्या लाया गया था वहाँ पे, पहली बार जो है कम्युनिज्म की थोड़ा शुरुआत हुई थी। संयुक्त राष्ट्र जो है, जो जितने भी ग्लोबल इश्यूज़ हैं और जो कॉलोनियल जो प्रॉब्लम्स है, औपनिवेशिक जो व्यवहार है उसमें कमी लाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा डेवलपिंग कंट्रीज़ को जो है प्रमोट करने के लिए ये इसकी घोषणा पत्र की स्थापना की गई। तो राइट ऑप्शन क्या है? राइट ऑप्शन है फ्रांस की क्रांति। फ्रांस की क्रांति में जो है लिबर्टी, इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी की बात की गई थी और ये यहीं से प्रभावित हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की जो संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है? जो अमेंडमेंट करने का जो प्रोसेस है वो किस देश के कॉन्स्टिट्यूशन से इंडिया कॉन्स्टिट्यूशन में पड़ा? Option A Canada, option B है ऑस्ट्रेलिया और ऑप्शन सी है इटली और ऑप्शन डी है दक्षिण अफ्रीका। तो राइट ऑप्शन क्या है हमारा तीसवें का? राइट ऑप्शन है साउथ अफ्रीका। ओके, दक्षिण अफ्रीका से क्या है, संशोधन प्रक्रिया का जो तरीका है वो लिया गया है, उससे प्रभावित है। इकतीसवां क्वेश्चन है, किस देश के संविधान से भारत की संघीय व्यवस्था प्रभावित नहीं है? संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया। तो इकतीसवां का जो राइट ऑप्शन है हमारा वो क्या है? ये है आपका दक्षिण अफ्रीका। दक्षिण अफ्रीका जो है वहाँ से प्रभावित नहीं है भारत की संघीय व्यवस्था, क्योंकि इसमें जो है कनाडा से सबसे ज़्यादा है, अमेरिका से भी प्रभावित है, ऑस्ट्रेलिया से भी है, लेकिन किससे नहीं है? दक्षिण अफ्रीका से नहीं है। बत्तीसवां क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। बत्तीसवां क्वेश्चन जो है आईएएस का जो पेपर हुआ था 1995 का, उसमें पूछा गया था। इसमें हमें सूची एक को सूची दो से क्या करना है, मैच करना है। भारत के संविधान के लक्षण हैं मूल अधिकार, शासन की संसदीय प्रणाली, आपात उपबंध, राज्य के नीति निदेशक तत्व। तो बेसिकली ये किस देश से क्या किया गया है, ग्रहित किया गया है या लिया गया है। तो मूल अधिकार कहाँ से लिए गए हैं? यूएसए से लिया गया है। ओके, संस-, शासन की संसदीय प्रणाली कहाँ से लिया गया है? यूके या इंग्लैंड से लिया गया है। आपात उपबंध कहाँ से लिया गया है? जर्मनी से। और राज्य के नीति निर्देशक तत्व कहाँ से लिए गए हैं? वो लिए गए हैं आयरलैंड से। तो थर्टी टू का जो राइट ऑप्शन है हमारा वो क्या है? वो है सी। ओके, सी से जो है ये मैच हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। तैंतीसवां क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण भारतीय परिसंघ और अमेरिकी परिसंघ समान रूप से पाया जाता है? एक क्या है, एक ही नागरिकता, सिंगल सिटीजनशिप, तो ये एकदम गलत है। उसकी वजह है यूएसए में क्या है, डुअल सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट है, और इंडिया में क्या है, सिंगल सिटीजनशिप या एकहरी नागरिकता का कॉन्सेप्ट है। ठीक है, यूएसए में क्या होता है, एक देश की नागरिकता होती है, फिर राज्य की होती है। ऑप्शन बी, संविधान की तीनों अनुसूचियाँ, न्यायपालिका की द्वैधता या संविधान के निर्वचन के लिए परिसंगमी उच्चतम न्यायालय। थर्टी थ्री का जो हमारा राइट ऑप्शन है वो क्या है, वो है डी, संविधान के निर्वचन के लिए परिसंघी उच्चतम न्यायालय की व्यवस्था बोथ कंट्रीज़ में की गई है, यूएसए में और इंडिया में। सिमिलरिटीज़ इसी को बोलते हैं। संसदीय शासन प्रणाली सर्वप्रथम किस देश में विकसित हुई? पार्लियामेंट्री सिस्टम जो है कहाँ पर पहली बार डेवलप हुई? ऑप्शन ए है ब्रिटेन, ऑप्शन बी है बेल्जियम, ऑप्शन सी है फ्रांस और ऑप्शन डी है स्विट्ज़रलैंड। और ये M P P C S दो हज़ार छः के प्रिलिमिनरी एग्जाम में पूछा गया था। चौंतीसवां क्वेश्चन है हमारा। तो चौंतीसवां क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो क्या है, ए। बी से, ये मैं पहले ही बता दिया हूँ आपको। ओके, पैंतीसवां क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से वह संवैधानिक दस्तावेज कौन सा है जिसका भारतीय संविधान तैयार करने में गहरा प्रभाव पड़ा? ओके, ऑप्शन ए भारत सरकार अधिनियम 1935, ऑप्शन बी यूएसए, ठीक है, यूएसए का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, ऑप्शन सी है British constitution, option D UN charter. अब ये क्वेश्चन जो है आपको मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर करके बताना है कि राइट ऑप्शन इनमें से कौन है, क्योंकि मैं इसको आपको पढ़ा चुका हूँ पहले ही। छत्तीसवां क्वेश्चन है कि हमारे संविधान में मूल अधिकार कहाँ के संविधान से प्रेरित हैं? तो ये जो है, ये आंसर भी बहुत इजी है, मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, इसको आप आंसर कमेंट बॉक्स में करके मुझे बताइए। सैंतीसवां क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियाँ जो इमरजेंसी पावर हैं निम्नलिखित में से किस देश की देन है? ठीक है, कनाडा के संविधान से, जर्मनी के वीमर कॉन्स्टिट्यूशन से, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, अमेरिका के संविधान से। इसका भी जो है आप मुझे आंसर जो है कमेंट बॉक्स में करके बताइए। अड़तीसवां क्वेश्चन, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों की व्यवस्था किस देश के संविधान से ली गई है? Option A Britain, option C Soviet, B USA, D Canada. ये भी मैं आपको बता चुका हूँ, आप मुझे इसका आंसर बताइए फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर करके। लास्ट क्वेश्चन जो है दो, संविधान निर्माताओं में कौन सा लक्षण अमेरिका के संविधान से क्या किया गया, ग्रहण किया गया है? ओके, संविधान में कौन लक्षण अमेरिका के संविधान के? ऑप्शन ए जुडिशियल रिव्यू, मौलिक अधिकार, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पद हटाने की विधि। तो थर्टी नाइन का जो राइट ऑप्शन है वो क्या है? वो है डी। ये तीनों जो चीज़ें हैं यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से ग्रहण किया गया है। चालीसवां क्वेश्चन है, हमारे संविधान में मूल अधिकार किस संविधान से प्रेरित हैं? A America, B USA, C Switzerland, D Soviet संघ। तो अब इसका जो है आप मुझे राइट ऑप्शन कमेंट बॉक्स में आंसर करके बताइए, मैं आपको ये पहले पढ़ा चुका हूँ। I hope कि आपको ये सारे जो हैं क्वेश्चंस जो हैं जो प्रैक्टिस सेट के हैं वो इम्पोर्टेंट लगेंगे और आपके ये आने वाले एग्ज़ाम में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। तो thank you, thank you for watching the video.